हम पिछले वीडियो में चर्चा कर रहे थे कि कैसे एक सुपर लर्नर बनने के लिए व्यवहारिक रूप में अपने क्लासरूम, कॉलेज या स्कूल के क्लासरूम में कैसे ये सब चीज़ें काम आ सकती हैं। तो हम कह रहे थे कि इसके तीन स्टेप्स होते हैं, प्रिपेयर, Participate और Revise। और हमने, हम बात कर रहे थे Revision में कॉर्नेल नोट टेकिंग टेक्निक की। तो कॉर्नेल नोट टेकिंग टेक्निक में हम कह रहे थे कि ये दो तिहाई में तो आपने अपनी क्लास में हेड्स अप नोट टेकिंग करके जिस्ट में विजुअल नोट टेकिंग करी और फिर आपने with in twenty four hours forgetting curve को ध्यान में रखते हुए, मेमोरी डीके को ध्यान में रखते हुए विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स उस पर एक नज़र डाली और सवाल बनाए, जो आपने पढ़ा था उसके सवाल बनाए। तो अब सवाल बनने के बाद हमने दूसरी बात देखी थी कि एबिंगहाउस की शोध के अनुसार हम सात दिन बाद जो है अगर दोहरा लें तो वो फिर हमारी मस्तिष्क में वो वो जानकारी जो है वो ज़्यादा, मेमोरी जो है वो ज़्यादा सुदृढ़ हो जाती है। तो सात दिन बाद हम क्या करते हैं कि ये ढक कर देखते हैं, याद करते हैं कि वो सवाल का जवाब क्या है। हमने एक और वीडियो में ये बात समझी थी कि जो हमारी सीखने की प्रक्रिया है उसके दो भाग होते हैं। तो अगर ये हमारा मस्तिष्क है तो एक जो उसका पहला पार्ट है वो है इनपुट का, कि कैसे सेंसरी हमारे जो इंद्रियां हैं वो हमारे मस्तिष्क को इनपुट देती हैं, वो इनपुट कैसे अंदर इनकोड होता है न्यूरल पाथवेज के हिसाब से, और बाद में फिर आउटपुट की बात आती है जब हमें एग्ज़ाम में या व्यवहारिक रूप से उस ज्ञान का इस्तेमाल करना होता है तो हमें वो जो है जो हम हमने जो भी कुछ सीखा था उसको हमें अपने मस्तिष्क से लॉन्ग टर्म मेमोरी से निकालना पड़ता है, वापस लाना पड़ता है। तो इस इनपुट को हम कहते हैं एनकोडिंग और आउटपुट को हम कहते हैं रिट्रीवल। और उस वीडियो में मैं आपको समझा रहा था कि आ, मैंने ऐसा देखा है कि अधिकतर स्टूडेंट्स जो हैं वो जब Revision करते हैं तो वो एनकोडिंग पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, आ, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट्स तीन चीज़ें करते हैं, या तो आ, किताब दोबारा पढ़ते हैं, या किताब में जो अंडरलाइन उन्होंने किया होता है उस पर दोबारा नज़र डालते हैं, या उन्होंने जो नोट्स बनाए होते हैं उन पर एक नज़र डालते हैं। पर ये तीनों ही चीज़ें जो हैं ये इनपुट की प्रोसेस हैं, ये रिट्रीवल की प्रोसेस नहीं है। तो Revision में रिट्रीवल जो है वो इम्पॉर्टेंट है, और इसीलिए जब हम ये कॉर्नेल नोट टेकिंग में वो दो तिहाई भाग को ढक कर वो सवाल जो है उसको पढ़कर सोचते हैं कि जवाब क्या है इसका, तो हम रिट्रीवल की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। इसलिए ये जो टेक्निक है ये एक अच्छी टेक्निक है। और यहाँ मैंने पिछली पिछले वीडियो में आपको एक और वीडियो में समझाया था कि जब हम ये सवाल बनाएं तो ये सवाल दो किस्म के हो सकते हैं, फैक्ट बेस्ड हो सकते हैं, तथ्य आधारित हो सकते हैं, या इन्फ्रेंस बेस्ड हो सकते हैं, यानी तर्क आधारित हो सकते हैं। तो जो इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चंस हैं वो ज़्यादा अच्छे सवाल हैं, क्योंकि उसमें हमारे को ना केवल सोचना पड़ता है जवाब क्या है, हमारे को अपना तर्क सिद्ध करने के लिए बहुत सारे कनेक्शन बनाने पड़ते हैं और जो हमें चीज़ें पता है उनसे कनेक्शन बनाने पड़ते हैं, और इसीलिए ऐसा करने से जो है रिट्रीवल की प्रोसेस और कनेक्शंस बनाना, जो गहरी समझ की हमारी परिभाषा यही है कि पूर्व ज्ञान और नए ज्ञान के कनेक्शंस बनाना। तो जब हम इस किस्म से मल्टीपल कनेक्शंस बनाते हैं तो हमारी समझ गहरी होती है। इसलिए जो है तर्क आधारित सवाल जो है वो ज़्यादा अच्छा तरीका है Revision करने के। हम Revision की बात कर रहे हैं तो इसमें हमने एक और वीडियो में मैं आपको बता रहा था कि एक अमरीकी शिक्षाविद हैं हावर्ड गार्डनर, और उनके हिसाब से ये सीखने की प्रक्रिया क्या है। और उसमें वो जो एक बात कहते हैं वो कहते हैं कि मल्टीपल परफॉर्मेंसेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो मल्टीपल परफॉर्मेंसेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग का क्या मतलब है कि हम भिन्न तरीके से देखना चाहते हैं कि जो आपने सीखा वो वाकई में आपको गहराई से समझ में आया कि नहीं आया। और आज के ज़माने में आप अपने लिए कई सारे परफॉर्मेंसेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग निकाल सकते हैं। अ, केवल एग्ज़ाम जो है केवल वो एक अकेला तरीका नहीं है अ, इसको टेस्ट करने का। और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि आज के दिन आप जो है ये जो परफॉर्मेंसेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग है इनका इस्तेमाल करते हुए आप जो है सीखना अपने लिए बहुत मज़ेदार बना सकते हैं। You can make learning fun for yourself. कैसे? जैसे मान लिया आप जो सीख रहे हैं उसका, उसकी आप एक स्टॉप मोशन एनिमेशन बना देते हैं, या कोई और फ्री ऐप यूज़ करके उसकी आप एक एनिमेशन बना देते हैं। फोटोसिंथेसिस क्या है उसकी एनिमेशन बना दी, सेल डिवीजन क्या है उसकी एनिमेशन बना दी, तो आपको सेल एनिमेशन बनाने में मज़ा भी आया और साथ ही एक वो परफॉर्मेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग हो गया। इसी तरीके से आप वीडियो बना सकते हैं, पॉडकास्ट बना सकते हैं या कोई मॉडल बना सकते हैं। ये सारे जो हैं ये तरीके performance, multiple performances of understanding हैं और इनको बनाने से केवल ये इंटरेस्टिंग तरीके हैं, इसलिए आपको मज़ा भी आएगा। हमने एक और वीडियो में जहां हम ये समझ रहे थे कि कैसे लर्निंग की प्रोसेस में एक एनकोडिंग है, दूसरा रिट्रीवल है, हमने वहां बात करी थी कि जब आप केवल किताब को दोबारा पढ़ते हैं या अंडरलाइन पे नज़र मारते हैं तब आपको ऐसा लगता है कि आपको समझ में आ गई है बात। इसको इल्यूजन ऑफ नोइंग कहते हैं, क्योंकि वो जो है वो फेमिलियर चीज़ है, आपने पहले देखी हुई है, आप उसको दोबारा देखते हैं, आपको यूँ ही लगता है कि हाँ ये मुझे आता है। तो हमने तब बात करी थी कि इल्यूजन ऑफ नोइंग से उठने के लिए जो Revision के और बेहतर तरीके हैं वो क्या हैं। तो उनमें से एक है जिसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस का मतलब होता है कि आप एग्ज़ाम से एक दिन पहले या या एक हफ्ते पहले जो है वो रट्टे ना लगाएं, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं है। उससे ना कोई न्यूरल कनेक्शन ज़्यादा फायर नहीं करते हैं, सुदृढ़ नहीं होते हैं, कनेक्शंस नहीं बनते हैं, अंडरस्टैंडिंग डीपर नहीं होती है। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस में आप पढ़ते हैं, फिर एक गैप देते हैं। इस गैप की वजह से वो जो आपका फॉरगेटिंग कर्व है वो भी नीचे आ रहा होता है, पर फिर जब आप उसको पुनः देखते हैं और पुनः केवल यूँ ही नहीं देखते जैसे कॉर्नेल नोट टेकिंग टेक्निक या इस तरीके से, या हमने फ्लैश कार्ड्स की बात करी थी कि कैसे आप जब नोट्स लेते हैं तो एक तरीका ये भी होता है कि आप एक कार्ड में एक तरफ सवाल बनाएं, दूसरी तरफ उसका जवाब बनाएं। जब आप Revision करें तो आप सवाल देखें और जवाब को रिकॉल करने की कोशिश करें, रिट्रीव करने की कोशिश करें। और अगर ये सवाल आपका तर्क आधारित होगा तो फिर वो रिट्रीवल में आपको कनेक्शंस भी बनाने पड़ेंगे। तो डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस है कि आप पढ़ाई करें, फिर एक गैप के गैप दें, फिर पढ़ाई करें, फिर गैप दें। इस तरीके से आप लिटिल एंड ऑफन अगर आप पढ़ेंगे तो वो जो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में एनकोडिंग हो रही है वो ज़्यादा सुदृढ़ होगी और रिट्रीवल की प्रोसेस भी जो है वो बेटर होगी। दूसरा तरीका हमने बात करी जिसको कहते हैं इंटरलीव्ड प्रैक्टिस की। इंटरलीव्ड प्रैक्टिस का क्या मतलब है कि जो आपकी किताबें होती हैं वो एक करिकुलम फॉलो कर रही होती हैं, एक पद्धति फॉलो कर रही होती हैं। तो आप चैप्टर वन पढ़ते हैं, चैप्टर वन के बाद अगर चैप्टर वन के एक्सरसाइजेज देखेंगे तो आप फटाफट समझ जाएंगे, क्योंकि आपने चैप्टर वन में मान लीजिए एक फार्मूला पढ़ा था तो आपको समझ में आती है बात कि जो एक्सरसाइजेज हैं वो उसी फार्मूला की के ऊपर ही होंगी। तो प्रैक्ट रिविज़न करते वक्त अगर आप रिवीजन ऐसे ही करें कि आप कुछ सवाल चैप्टर वन के लें, कुछ चैप्टर फोर के लें, कुछ चैप्टर सेवन के लें, तो आपको फिर सोचना पड़ता है कि आ, आपको पता नहीं होता कि ये कौन सा, ये सवाल कौन से वाले चैप्टर से है, तो आपको जो रिट्रीवल प्रोसेस है वो बेटर हो जाती है और आपका जो एग्ज़ाम है वो इसी फॉर्मेट में आएगा। वो ऐसे नहीं आएगा कि ये चैप्टर वन का सवाल है, चैप्टर टू का, वो सवाल होंगे और आपको सोचना पड़ेगा कि ये कौन से वाले जो चैप्टर से ये संबंधित था। तो इंटरलीव प्रैक्टिस जहां आप टॉपिक्स ऑफ स्टडी को मिक्स कर देते हैं वो एक ज़्यादा अच्छा तरीका है। और हमने तब बात करी थी कि जो सबसे अच्छा तरीका है Revision का उसको कहते हैं कंटिन्यूस प्रैक्टिस। तो कंटिन्यूस प्रैक्टिस का मतलब है कि आपको टेस्टिंग पे ज़्यादा ध्यान देना है और टेस्टिंग को एक मैंने बताया फ्लैश कार्ड्स और एक कॉर्नेल नोट टेकिंग टेक्निक वगैरह, पर जब हम एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं तो तो आप क्या कर सकते हैं कि आप पास्ट ईयर पेपर्स लीजिए और पास्ट ईयर पेपर्स को जो हम कहते हैं एग्ज़ाम लाइक कंडीशंस में अभ्यास कीजिए। एग्ज़ाम लाइक कंडीशंस का मतलब है कि अगर वो पेपर एक घंटे का है तो आप घड़ी देख के एक घंटे में उसको हल कीजिए, वो तीन घंटे का है तो घड़ी देख के तीन घंटे में उसको हल कीजिए। जब आप उसको आंसर देने बैठ रहे हैं तो बिल्कुल एग्ज़ाम कंडीशंस होनी चाहिए, यानी आप अपना फ़ोन वगैरह जो है, टीवी वगैरह सब बंद कर दीजिए, पूरा ध्यान देते हुए जितना भी टाइम है उस पर उसको सॉल्व कीजिए। और फिर पास्ट ईयर पेपर्स Revise करते हुए अगर आपको मार्किंग स्कीम मिलती है, मार्किंग स्कीम का मतलब होता है जहाँ पर ये समझ में आती है कि जो एग्जामिनर्स को दी जाती है कि अगर एक नंबर का सवाल है तो उसमें वो क्या आपसे चाहते हैं, केवल परिभाषा लिखना चाहते हैं। दो नंबर का सवाल है तो क्या वो परिभाषा और उदाहरण चाहते हैं। दस नंबर का सवाल है तो क्या वो परिभाषा, उदाहरण और कई कुछ और ऐसा चाहते हैं जहाँ पर आप कनेक्शन बना के बता पाएँ कि उसका वाकई में जो भी आपने सीखा, मान लीजिए न्यूटन्स लॉज, तो उसका practical application in the real world क्या है, इसके उदाहरण जो है वो वो ऐसा चाहते हैं।
फाइनली हम बात करते हैं एग्ज़ाम की, कि जब एग्ज़ाम है, मेरे को ऐसा लगता है कि एग्ज़ाम के लिए जो सबसे ज़रूरी बात समझने वाली है वो ये कि एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है ना, वो जैसे ऐसा है जैसे कि कोई आपका बुखार नाप रहा हो। तो अगर मैं अभी एक थर्मामीटर लेता हूँ और अपना बुखार नापता हूँ तो मेरे को अभी केवल इतना ही पता चल रहा है कि मुझे अभी इस वक्त बुखार है कि नहीं। मुझे थर्मामीटर मेरे स्वास्थ्य का कोई अंदाज़ा नहीं देता, ये नहीं बताता कि कल मुझे अगर आज बुखार है तो कल शायद नहीं होगा, या आज नहीं है तो कल शायद हो सकता है। तो इस तरीके से जैसे थर्मामीटर बताता है कि एकदम इस वक्त आपका, आपको बुखार है कि नहीं, एग्ज़ाम इसी तरीके से केवल ये बताते हैं कि उस वक्त आपको उस टॉपिक के बारे में क्या पता था, क्या नहीं पता था। दुनिया का कोई भी ऐसा एग्ज़ाम नहीं है, चाहे वो आईक्यू टेस्ट हो, मेंसा हो, आ, कोई भी और एग्ज़ाम हो, जो कि जो है पोटेंशियल नापता है, जो आपकी क्षमता नापता है। क्षमता नापने वाला कोई अभी हमें ठीक सा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है। तो कहने का क्या मतलब है कि जो एग्ज़ाम है केवल ये बता रहा है कि आप इस वक्त उस चीज़ के बारे में जानते हैं, नहीं जानते हैं। वो ये नहीं बता रहा कि अगर आप मेहनत करेंगे, ठीक से किसी चीज़ को समझने की प्रक्रिया फॉलो करते हुए उसको सीखेंगे तो आप क्या सीख सकते हैं, आपकी क्षमता नहीं बता रहा है। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये नहीं है कि किसी के एग्ज़ाम में नंबर कम आए तो उसका ये मतलब है कि वो जो है वो बुद्धिमान नहीं है। उस एग्ज़ाम का बुद्धि से आप, आपकी इंटेलिजेंस से ज़्यादा कोई तालमेल नहीं है। वो केवल ये बताता है कि वो उस वक्त आपको उस टॉपिक का क्या पता है, क्या नहीं पता है। पर एग्ज़ाम देते वक्त प्रैक्टिकली स्पीकिंग क्या है, सबसे पहले जब आपको क्वेश्चन पेपर मिले तो एक क्वेश्चन पेपर पे पूरे क्वेश्चन पेपर एक नज़र मार देनी चाहिए। ये चाहे पाँच सात मिनट ले लें आप इस बात पे, क्योंकि इससे क्या होता है कि आपको समझ में आता है कि आ, किस किस्म के क्वेश्चंस हैं, कौन सा क्वेश्चन आपको आता है, किस किस्म किस क्वेश्चन में थोड़ी आपकी आ, जो है वो डामाडोल है। आ, इसकी वजह से आप एक ना रफ प्लान बना पाते हैं कि ठीक है, ये वाला जो सवाल है ये मुझे ज़्यादा अच्छे आता है, मैं इसको पहले आंसर कर देता हूँ क्योंकि ये बीस नंबर का है, मुझे आता है, और बाद में ये जो दस नंबर का जिसमें मुझे ठीक से पता नहीं कि आता है कि नहीं, इसको मैं बाद के लिए रख लूँगा। तो इस तरीके से आप जब एक स्कैन करते हैं अपना, तो इस किस्म का एक प्लान बन जाता है आपका। दूसरी बात जो ज़रूरी है वो टाइम मैनेजमेंट की है कि एग्ज़ाम में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए आपको अगर आपका तीन घंटे का एग्ज़ाम है तो आपको मान के ही चलना चाहिए कि दो घंटे पैंतालीस मिनट, दो घंटे चालीस मिनट ही हैं आपके पास, और प्लान उस तरीके से करना चाहिए और घड़ी देखकर कि हाँ मेरे अभी बीस नंबर का बचे हुए हैं, चालीस नंबर के बचे हुए हैं, कितना टाइम हो चुका है, एक घंटे में मुझे कितना ख़त्म कर लेना चाहिए था। ये टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप टाइम अपना ठीक से नहीं मैनेज करते हैं और मान लीजिए बीस नंबर का एक पूरा सवाल ही छोड़ देते हैं, तो फिर आपको जो फाइनली नंबर मिल रहे हैं वो अस्सी में से मिल रहे हैं, सौ में से नहीं मिल रहे हैं। आ, आ, तो इसलिए ये ऐसा ना हो कि कोई सवाल पूरा का पूरा ही छूट जाए। ये टाइम मैनेजमेंट और ये स्कैन करके थोड़ा प्लान करना, ये दो बातें ज़रूरी हो जाती हैं।
तीसरी समझने वाली बात यह है कि जब मार्किंग स्कीम कि अगर एक नंबर का सवाल है तो पहले तो केवल यही ध्यान से पढ़ना चाहिए कि सवाल है क्या, वो क्या जवाब मांग रहा है, और फिर कि वो कितने नंबर का है, कि वो एक नंबर का है तो एक या दो पंक्ति काफ़ी होनी चाहिए, या वो पाँच नंबर का है या वो बीस नंबर का है। तो जितने नंबर का है, ये नहीं कि वो सवाल तो है दो नंबर का, पर क्योंकि आपको बहुत कुछ आता है तो आप वो लिख रहे हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि वो आपका केवल समय की बर्बादी है। मार्किंग स्कीम में ये भी बात समझ में आनी चाहिए कि अगर कोई आप ऐसा एग्ज़ाम दे रहे हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग हो रही है तो उसमें आप तुक्के ना लगाएँ तो शायद ज़्यादा अच्छा है। और फाइनली कई सारे ऐसे सवाल होते हैं जिसमें वर्ड लिमिट होती है, तो अगर किसी सवाल में वर्ड लिमिट है तो फिर उस वर्ड लिमिट का को ध्यान में रखते हुए उसका आंसर देना चाहिए। कई बार ऐसा भी होता है कि एग्ज़ाम देते वक्त एक के बाद एक दो तीन सवाल आपको ठीक से नहीं आए और आप फिर चिंताग्रस्त हो गए। अब जब आप चिंताग्रस्त, तनावग्रस्त हो जाते हैं एग्ज़ाम के बीच में, तो होता क्या है कि वो जो आपको जो याद था ना वो भी वापस लॉन्ग टर्म मेमोरी से शॉर्ट टर्म मेमोरी में नहीं आता है। अगर आप एग्ज़ाम के बीच में चिंतित हो गए तो एक अच्छा तरीका क्या है कि आप एक मिनट, केवल एक मिनट के लिए ही आप अपना जो पेन है वो नीचे रखिए और थोड़ा आराम से बैठिए और दस गहरी साँसें लीजिए गिनकर। ये करना क्यों लाभदायक है? क्योंकि जो जब हम कहते हैं कि हम स्ट्रेस में आ गए हैं, हम तनावग्रस्त हो गए हैं, तो एक्चुअली आपके कुछ हार्मोनल सिक्रीशन शुरू हो गया है। आ, किसी और वीडियो में मैं इस बात को ज़्यादा ढंग से समझा सकता हूँ। तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कहते हैं, आपकी एड्रेनलिन सिक्रीशन शुरू हो गया है, आपका ब्लड स्ट्रीम में कॉर्टिसोल सिक्रीशन हो सकता है शुरू हो गया हो। तो बायोकेमिकली आपका तनावग्रस्त होने का मतलब क्या है? तो उसका मतलब है कि कुछ ऐसे रसायन आपके आ गए हैं शरीर में जो कि ये तनाव जो है वो आपको तनावपूर्ण बना रहे हैं। तो जब आप इस किस्म से एक छोटा ब्रेक, एक मिनट का ही ब्रेक लेकर दस गहरी साँसें लेते हैं तो आपका ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है, वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके दिमाग में जाता है और जो आपकी बायोकेमिस्ट्री है, जो आपकी शारीरिक बायोकेमिस्ट्री है वो बदलती है। तो इसीलिए अगर अगर आप नॉर्मल कोर्स में तनावग्रस्त हो रहे हैं, एग्ज़ाम के अंदर नहीं, तो मैं कहूँगा कि आप ना कोई बहुत ही एरोबिक एक्सरसाइज कर लीजिए। एरोबिक से मतलब है कोई ऐसी जिसमें ऑक्सीजन, आपकी सांस चढ़े ताकि आप you know ज़्यादा ऑक्सीजन इंटेक कर रहे हो, जैसे आप भाग लीजिए या कोई और इस किस्म की एरोबिक एक्सरसाइज कीजिए। पर क्योंकि ये एग्ज़ाम के हॉल के अंदर ये करना नहीं संभव है, तब मैं कह रहा हूँ कि अगर आप ऐसे एक मिनट के लिए रख के दस लंबी साँसें लेंगे, गिन कर दस गहरी साँसें लेंगे, तो वो जो आपकी शारीरिक बायोकेमिस्ट्री है वो बदलेगी, वो तनाव जो है वो आपका एकदम से कम आ जाएगा। और उस वक्त यही आपके हित में है, क्योंकि कम से कम तीन अगर प्रश्न खराब हो भी गए तो कम से कम बाकी प्रश्नों में तो आप जो भी आपको याद रहा था वो आप लॉन्ग टर्म मेमोरी से उसको निकाल के उसको ठीक से आंसर कर पाएंगे।
तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियोस जो हैं, ये इन, इन वीडियोस में जो भी मैंने आपको जानकारी दी ये आपके काम आएगी, व्यवहारिक रूप से काम आएगी और आप वाकई में 21वीं सदी में एक सुपर लर्नर बन पाएंगे।